तो क्या अब Tej Pratap यादव और Tejashwi Yadav विधानसभा में नहीं जा पाएंगे? दरअसल चर्चाएं कुछ ऐसी ही चल रही है। बहुत ही कम समय बचा है बिहार में विधानसभा और विधान परिषद में मानसून सत्र की शुरुआत होने वाली है, लेकिन उससे पहले जो खबर आ रही है वह बेहद चौंकाने वाली है। दरअसल विधानसभा के अध्यक्ष, विधानसभा स्पीकर विजय सिन्हा ने एक आदेश जारी किया है, जिसके बाद लालू परिवार में जो भी सदस्य, जो कि विधान परिषद या विधानसभा के सदस्य होंगे, उन्हें ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। सिर्फ राजद ही नहीं, तमाम लोगों को मुश्किल हो सकती है। विधानसभा और विधान परिषद के उन सदस्यों को मुश्किल हो सकती है जिन्होंने अब तक कोरोना टीका नहीं लिया है। दरअसल विजय सिन्हा ने सीधे तौर पर कह दिया है कि जिन सदस्यों ने कोरोना का टीका नहीं लिया है वह कक्ष में प्रवेश नहीं कर सकते हैं, विधानसभा कक्ष में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। दरअसल विधानसभा का सत्र बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है, मानसून सत्र की शुरुआत होगी, लेकिन अब तक जिस तरीके से जो आदेश जारी किया गया है, बताया गया है कि जिन लोगों ने कोरोना का टीका लिया है वही उस सत्र में भाग ले पाएंगे। और ऐसे में अब तक लालू परिवार के किसी भी सदस्य ने अब तक कोरोना का टीका नहीं लिया है और न ही विधान परिषद में राबड़ी देवी ने, जो कि विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष है, उन्होंने भी अब तक टीका नहीं लिया है। तो कहीं ना कहीं मुश्किलें हो सकती हैं। बार-बार इसको लेकर सवाल उठता रहा है कि आखिर लालू प्रसाद यादव के परिवार के जो सदस्य हैं उन्होंने अब तक टीका क्यों नहीं लिया। Tejashwi Yadav जो कि नेता प्रतिपक्ष हैं उन्होंने टीका क्यों नहीं लिया। Tej Pratap यादव जो कि हसनपुर से विधायक हैं उन्होंने भी टीका क्यों नहीं लिया। उनके विधायकों ने, कई विधायकों ने टीका तो लिया है, लेकिन अब तक जो मेन उनके जो लीडर हैं उन लोगों ने टीका नहीं लिया है। समाज को यह संदेश जो है वह गलत संदेश जा रहा है, क्योंकि तेजस्वी Tej Pratap जैसे नेता अगर टीका नहीं लेते हैं तो टीका की विश्वसनीयता पर सवाल लोग उठाएंगे कि आखिर ये लोग टीका क्यों नहीं ले रहे हैं। बीते दिनों बीजेपी के तमाम लीडरों ने इसको लेकर सवाल किया था। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी कहा था कि आखिर Tejashwi Yadav टीका क्यों नहीं ले रहे हैं, उन्हें लेना चाहिए, समाज को संदेश देना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए कि हमने टीका लिया है और आप भी लीजिए। वहीं सुशील कुमार मोदी ने तो यहां तक कह दिया था कि लालू प्रसाद यादव को मुलायम सिंह यादव के परिवार से सीखनी चाहिए। वो मोदी की बात नहीं मानेंगे, लेकिन मुलायम सिंह यादव के परिवार की बात माननी चाहिए, क्योंकि उनके परिवार ने टीका ले लिया है, लेकिन लालू प्रसाद यादव के परिवार में अब तक किसी ने टीका नहीं लिया है। तो कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर सवाल तो लगातार विपक्ष के नेता उठाते रहते हैं, लेकिन अब तक ना तो Tejashwi Yadav ने टीका लिया है, ना ही Tej Pratap यादव ने टीका लिया है और ना ही उनके परिवार के किसी सदस्यों ने टीका लिया है। हालांकि आ, क्या सच में तेजस्वी और Tej Pratap ने टीका नहीं लिया है, क्योंकि अब तक तो ऐसी ना कोई तस्वीर सामने आई है, ना कोई ऐसी खबर सामने आई है। हालांकि लगातार इसको लेकर चर्चाएं तेज है कि अगर टीका नहीं लेंगे तो फिर विधानसभा में उनकी एंट्री कैसे होगी। जो कुछ भी होगा तमाम अपडेट्स हेडलाइंस में आप तक पहुंचा रहा है। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।